वहीं कोरोना के खिलाफ चल रही लड़ाई के खिलाफ आज राजधानी लखनऊ में विशेष वॉक इन टीकाकरण दिवस आयोजित किया जाएगा। ये अभियान एक साथ 122 साइट्स पर चलेगा और टीकाकरण के लिए 232 बूथों को तैयार कर लिया गया है। हर बूथ में औसतन 250 लोगों का टीकाकरण किया जाएगा। इसमें बिना रजिस्ट्रेशन के सीधे टीकाकरण केंद्रों पर पहुंचकर टीकाकरण करा सकते हैं और पहले से रजिस्ट्रेशन कराने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। रामानुज हमारे साथ लगातार लाइव बने हुए। रामानुज, लगातार हम अगर टीकाकरण को देखें तो कोविड वैक्सीनेशन काफी बेहतरी से देखा जा रहा है, क्योंकि 16 जनवरी 2021 से वैक्सीनेशन शुरू हुआ। हालाँकि शुरुआत में जागरूकता की कमी जरूर देखी गई, लेकिन अब आंकड़ा काफी तेजी से बढ़ रहा है। फिलहाल आज के ये जो बिना रजिस्ट्रेशन के टीकाकरण अभियान चलाया जाएगा, इसको लेकर कैसी तैयारियां हैं?
देखिए कोमल, अगर बात की जाए तो जितने भी बूथ है, 122 बूथ है, उनको जो है तैयार कर लिया गया है। इन बूथों के ऊपर कैसे लोग आएंगे और बिना रजिस्ट्रेशन, क्योंकि एक बड़ी झंझट होती थी, लोगों को परेशानी भी होती थी कि अगर जो है नेट के जरिए जो वो अपनी बुकिंग नहीं कराते थे तो उनको जो है स्पेस नहीं मिलता था, उनका जो है टीकाकरण का समय नहीं आ पाता।
हम्म।
तो ये सारी चीजें, इन सारी समस्याओं को देखते हुए सरकार ने निर्णय लिया है। और कि लखनऊ की अगर बात की जाए, लखनऊ के अंदर, राजधानी के अंदर जो है इन बूथों की अगर बात की, इन बूथों पर जो है बिना रजिस्ट्रेशन के जाया जाएगा और तुरंत ऑन the spot जो है उस व्यक्ति का रजिस्ट्रेशन किया जाएगा ताकि दूसरी डोज का उसको पता चल सके। और सबसे बड़ी बात यह है कि कोमल, एक बड़ा जो है एक स्टेप है, बड़ा एक कदम है ये उत्तर प्रदेश के अंदर राजधानी के लिए, क्योंकि लगातार अगर वैक्सीनेशन की बात की जाए तो वैक्सीनेशन पर जो है जोर केंद्र सरकार भी दे रही है और प्रदेश सरकार भी दे रही है।
हम्म। हम्म।
इन 232 बूथ बनाए गए हैं इन 122 सेंटरों पर जो है, उसमें सबसे बड़ी बात है कि 250 लोग जो है एक बूथ पर जो है वैक्सीनेशन करा सकते हैं। तो अब अंदाजा लगाइए कि उत्तर प्रदेश की राजधानी को जल्द से जल्द जो है वैक्सीनेशन के करके संतृप्त करने की कोशिश है सरकार की, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो आए।
हम्म।
और जागरूकता की अगर बात की जाए कोमल, तो लगातार जो है रजिस्ट्रेशन ना होने की वजह से, सर्वर की दिक्कत होने की वजह से ये सारी चीजें एक बड़ी परेशानी बनी हुई थी।
हम्म।
इन परेशानियों को देखते हुए जो है एक बड़ी सहूलियत दी है जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देशन में कि उन जनता को, उन पब्लिक को जो है वो सीधे तौर पर वैक्सीन लगाई जाए, किसी प्रकार के कोई रजिस्ट्रेशन की अनिवार्यता ना रखी जाए और साइट जो भी लोग साइट पे पहुंचेंगे वहां पर जाकर जो है उनका रजिस्ट्रेशन तुरंत किया जाएगा, उनको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और उसके बाद उनकी वैक्सीन करके दूसरे डोज का वही जो है तारीख वो भी पता चल जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में ज्यादा से ज्यादा लोग वैक्सीन लगा सके, इसके लिए कदम उठाए गए हैं। जी कोमल।
रामानुज, हम अगर एक छोटा सवाल सवाल ये है कि पहले जागरूकता बहुत कम देखी जा रही थी, लेकिन आज के वक्त में लोग जागरूक हो गए, फिर भी कुछ ग्रामीण क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर लोग कतरा रहे हैं या फिर बच रहे हैं वैक्सीन लगवाने से। क्या अभी भी ऐसी कुछ तस्वीरें देखने में आ रही हैं?
देखिए कोमल, अभी अगर बात की जाए तो कुछ एज फैक्टर ऐसा है जो नहीं मान रहे हैं, जो लोग इस विषय को नहीं मान रहे हैं कि कोविड से बचाव के लिए वैक्सीनेशन जरूरी है, लेकिन उनको भी धीरे धीरे जो है एनएम एएनएम जो है जाकर उनके घर पर उनसे बातचीत कर रही हैं। और डोर टू डोर अगर बात की जाए वैक्सीनेशन की तो डोर टू डोर वैक्सीनेशन भी ग्रामीण क्षेत्र के अंदर शुरू किया हुआ है। और ऐसे में हर गाँव को जो है पहुंचकर वहां पर जो है उनके परिवार से पूछा जाता है, जांचा जाता है कि उनके यहाँ वैक्सीन लगी नहीं लगी, और नहीं लगी होती है तो उनको नंबर दिया जाता है, जो कैंप पर जाते हैं, अपने सीएचसी पर जाते हैं, वहां पर उनको वैक्सीन लगाई जाती है। और ऐसे में सरकार, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अगर बात की जाए तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पे ही ये सारा कार्य हो रहा है, ताकि ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि स्ट्रेंथ की अगर बात की जाए, जनसंख्या की अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश की 24 करोड़ की जनसंख्या को वैक्सीन लगाना एक बड़ा टास्क था। उस टास्क को धीरे धीरे पूरा कर रहे हैं और ऐसे डोर टू डोर जाकर और ऐसे सेंटर क्रिएट कर कर, ताकि जहां पर आपको रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत ना पड़े, ज्यादा दिक्कत ना हो, इसलिए किया जा रहा है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाया जा सके। उन लोगों की अगर बात की जाए उनको भी जागरूक किया जा रहा है जो वैक्सीन नहीं लगवा रहे थे, जो एक एज फैक्टर का हवाला देते थे कि हमारी उम्र 70 साल है तो इसमें वैक्सीन रिएक्ट कर सकती है। तो ये सारी चीजें जो है एक तरीके से जो है डॉक्टर्स जो कर रहे हैं उनको जो ये उसको तो कोशिश कर रहे हैं और एक काउंसलिंग हो रही है उन लोगों की जो वैक्सीन नहीं लगा रहे हैं, नहीं लगवा रहे हैं, ताकि वो वैक्सीन लगवाएं और अपने आप को सुरक्षित कर सके। और इसी का ही प्रयास मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगातार कर रहे हैं ताकि उत्तर प्रदेश का हर लगाकर उस कोविड से बचने के लिए पूरी तरीके से तैयार रखे। जी कोमल।
चलिए, बहुत शुक्रिया रामानुज तमाम जानकारी हमसे साझा करने के लिए।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।